नमस्कार साथियों, मेरा नाम है Nilesh Kumar. आज से हम शुरू करने जा रहे हैं Indian Polity की सीरीज़। सिक्स एडिशन की बुक है, एम laxmikanth जी द्वारा लिखा गया है। ये सब्जेक्ट बहुत ही इंपॉर्टेंट है competitive examination point of view से, चाहे वो grade A, grade B, grade C या ग्रुप डी का हो। इसमें Indian Polity कॉन्स्टिट्यूशन से रिलेटेड चीज़ें बताई गई हैं। हम लोग चैप्टर वाइज इसको स्टार्ट करेंगे। पहले चैप्टर पे स्किप करते हैं। आप सभी इसका इंट्रोडक्शन अपने बुक से या पीडीएफ के माध्यम से गूगल से डाउनलोड करके आप पढ़ सकते हैं। इसमें देखिए year wise subject, year wise questions दिए गए हैं कि कौन सी ईयर में कितने क्वेश्चंस आए हुए हैं। देखिए पार्ट वन में सबसे पहला क्या है हमारा, कॉन्स्टिट्यूशनल फ्रेमवर्क, जिसमें फर्स्ट क्या है, हिस्टोरिकल बैकग्राउंड। हिस्टोरिकल बैकग्राउंड के अंतर्गत क्या क्या है, the company rule और the crown rule. ठीक है, इसको हम लोग समझेंगे थॉरोली। हम लोग इस सीरीज़ में हर एक चैप्टर्स के पॉइंट को पढ़ेंगे। फर्स्ट चैप्टर पे स्किप करते हैं। देखिए पार्ट वन में क्या लिखा है, थोड़ा सा जूम कर लेते हैं। पार्ट वन में क्या लिखा है, कॉन्स्टिट्यूशनल फ्रेमवर्क। कॉन्स्टिट्यूशनल फ्रेमवर्क में क्या क्या पॉइंट है। कॉन्स्टिट्यूशनल फ्रेमवर्क का मतलब कि जो हमारा संविधान था वो कैसे बना, क्या उसका इतिहास रहा है, क्या उसकी प्रक्रियाएँ रही हैं। ठीक है, इन इन्हीं सब चीज़ों के बारे में जानेंगे पॉइंट वाइज। देखिए क्या लिखा है, हिस्टोरिकल बैकग्राउंड। पहला है पॉइंट हिस्टोरिकल बैकग्राउंड, दूसरा है मेकिंग ऑफ the constitution, तीसरा है salient features of the constitution. एक एक करके सभी को हम समझेंगे। ठीक है, हिस्टोरिकल बैकग्राउंड का स्टार्टिंग करते हैं। लिखा है the British came to India in sixteen hundred as trader. British कब आए, सोलह सौ ईस्वी में आए। फिर in the form of East India Company, किस फॉर्म में आए, ईस्ट इंडिया कंपनी के फॉर्म में आए, which had the exclusive right of trading in India under a charter granted by Queen Elizabeth one. तो ब्रिटिश सोलह सौ में आए ए ट्रेडर के रूप में। ट्रेडर मतलब कि जो व्यापारी होते हैं उसके रूप में, in the form of East India Company के नाम से वो आए। और इसका ये आने का अधिकार किसने दिया, तो क्वीन एलिजाबेथ वन के चार्टर जो बनाए जाते हैं। चार्टर मतलब होता है कि जो नियम बनाए जाते हैं वो उनके द्वारा बनाया गया था, तब ईस्ट इंडिया कंपनी सोलह सौ ईस्वी में आई थी। In seventeen sixty five the company which till now had purely trading function obtained the Diwani of Bengal, Bihar and Odisha. सत्रह सौ पैंसठ में क्या होता है, जो कंपनी सिर्फ ट्रेडिंग करने के लिए आती है, सत्रह सौ पैंसठ में उस ट्रेडिंग कंपनी को दीवानी का राइट भी दे, दे दिया जाता है। दीवानी का राइट मतलब कि जो रेवेन्यू और रेवेन्यू जो होते थे, जो भी कमाई होती थी और जो सिविल जस्टिस के बेसिस पे होते थे बंगाल, बिहार, उड़ीसा के, तो सत्रह सौ पैंसठ में बंगाल, बिहार, उड़ीसा का कंपनी को दीवानी राइट भी दे दिया जाता है।
This started its career as the territorial power. अब, अब क्या हुआ, पहले कंपनी के तरीके से आते हैं, लेकिन 1765 में उनको दीवानी राइट दिया जाता है और उस तरीके से वो टेरिटोरियल पावर की शुरुआत होती है। टेरिटोरियल पावर का मतलब होता है कि, अ, एक तरीके से कह सकते हैं शासन का अपना बेस डालना। 1858 in the wake of Sepoy Mutiny the British Crown assumed direct responsibility for the governance of India. अब देखिए 1858 में क्या होता है, सिपाही म्यूटिनी होती है। सिपाही मतलब कि, अ, सिपाही म्यूटिनी मतलब क्या होता है कि बगावत होती है। The British Crown assume direct responsibility for the governance of India. अब क्या करते हैं, ब्रिटिश क्राउन डायरेक्टली, पहले क्या होता है कंपनी के तौर पे आते हैं, धीरे धीरे दीवानी राइट लेते हैं, फिर अठारह सौ अंठावन में डायरेक्टली ब्रिटिश क्राउन रूल करने लगता है। और रूल कब तक एंड नहीं होता है, 15 अगस्त 1947 तक। एक एक करके पढ़ेंगे, ये हम लोगों ने थोड़ा सा बेस जाना था अभी। देखिए क्या लिखा है, with independence came to the came the need of for a constitution. आज़ादी के साथ साथ हमें संविधान की जरूरत पड़ी। Hence constituent assembly was formed for this purpose in 1946 around 26 जनवरी 1950। देखिए उसकी आज़ादी के साथ साथ हमें संविधान की जरूरत पड़ी और इसीलिए कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली बनाए गए, जिसके तहत कब बनाया गया, 1946 में बनाया गया, और कब तक वो कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली चला, 26 जनवरी 1950 तक। The constitution came into being, जब तक कि कॉन्स्टिट्यूशन आ नहीं गया। However various features of the Indian constitution and polity have their roots in the British rule. जो भी हमारा भारतीय संविधान है या फिर हमारा जो भी पॉलिटी का रूपरेखा है, वो उसका बेस क्या है, ब्रिटिश रूल से ही लिया गया है। There were certain events in the British rule that laid down the legal framework for the organisation and functioning of government and administration of British India. क्या बोल रहा है इसमें अब कि जो भी इवेंट्स हुए हैं ब्रिटिश रूल में, जो भी इवेंट्स हुए हैं उसके बेसिस पे लीगल फ्रेमवर्क बनाया गया है ताकि हमारा गवर्नमेंट मतलब हमारी सरकार और प्रशासन ब्रिटिश इंडिया में नियमावली नियमित तरीके से रूल कर पाए। ठीक है, आते हैं हम लोग पॉइंट वाइज आते हैं। They are explained here in chronological order under two, under two major headings. पहला क्या है, कौन कौन सा हेडिंग है, द कंपनी रूल है। कंपनी रूल मतलब 1773 में से लेकर अठारह सौ अंठावन में स्टार्ट हुआ। और दूसरा क्या है, क्राउन रूल है। ठीक है, ये था हमारा क्या है, हिस्टोरिकल बैकग्राउंड। आते हैं कंपनी रूल पे, बेसिक बेसिक चीज़ें इसको ध्यान से पढ़ेंगे, इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं ये सब। कंपनी रूल 1772 टू 1858, ठीक है, रेगुलेटिंग एक्ट 1773, ये याद रखिएगा। आ जाता है क्वेश्चन पूछने के लिए कि रे-, अ, रेगुलेटिंग एक्ट कौन सी ईयर में आया है, तो बोल देंगे 1773, उसमें टिक लगा देंगे जब भी आएगा क्वेश्चन में। तो this act was of great constitutional importance as it was the first step taken by the British government to control and regulate the affairs of the East India Company in India. क्या लिखा है रेगुलेटिंग एक्ट का? रेगुलेटिंग एक्ट से समझ में आता है कि रेगुलेशन करना, ठीक है। तो जो भी पहला कदम रखा गया ब्रिटिश सरकार द्वारा कि ईस्ट इंडिया कंपनी का जो भी रेगुलेशंस है और जो कंट्रोल है, जो ईस्ट इंडिया कंपनी अपना इंडिया में काम कर रही है उसको कंट्रोल करने का, तो किसके बेसिस पे? रेगुलेटिंग एक्ट की मदद से। It recognized for the first time the polity and political and administrative functions of the company. पहली बार इस एक्ट के तहत राजनीतिक और प्रशासनिक जो भी प्रतिक्रियाएँ रहेंगी कंपनी की उसको दर्शाया गया। It laid the foundation of central administration India, और जिसके बेसिस पे केंद्रीय प्रशासन का भी बेस नींव रखा गया। फीचर्स क्या दिया गया? It designated the governor of Bengal as the governor general of Bengal and created an executive council of four members to assist him. अब क्या बोला, जो गवर्नर ऑफ बंगाल था, जो गवर्नर ऑफ बंगाल है, ये देखिए हाईलाइट मैं कर रहा हूँ, जो गवर्नर ऑफ बंगाल है इसको क्या बना दिया अब? गवर्नर जनरल ऑफ बंगाल, ठीक है, गवर्नर जनरल ऑफ बंगाल। और क्या क्रिएट कर दिया? Executive council of four members to assist him. Executive council भी बना दिया, कितने मेंबर का? चार मेंबर का। और जिसमें से फर्स्ट गवर्नर जनरल कौन थे? First governor general was Lord Warren Hasting. तो शॉर्ट फॉर्म में भी याद कर सकते हैं कि पहला गवर्नर जनरल किसको बनाएगा? हास्टिंग को। हँसते हँसते वो Lord Warren Hasting governor general भी बन गए। इस, फिर से बढ़ते हैं, गवर्न इस एक्ट के तहत गवर्नर ऑफ बंगाल को गवर्नर जनरल ऑफ बंगाल बनाया गया और एग्जीक्यूटिव काउंसिल चार मेंबर के बनाया गया, जिसके तहत जो फर्स्ट गवर्नर जनरल थे लॉर्ड वारेन हास्टिंग थे। It made the governors of Bombay and Madras presidency subordinate to the governor general of Bengal. अब क्या करता है ये रेगुलेटिंग एक्ट 1773? जो गवर्नर्स थे बम्बई और मद्रास के, वो किसके नीचे आ गए? गवर्नर जनरल ऑफ बंगाल के, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट क्या है? It provided for the establishment of a supreme court at Calcutta. तो रेगुलेटिंग एक्ट 1773 के ही अंतर्गत हमारा सुप्रीम कोर्ट सबसे पहले एस्टेब्लिशमेंट सुप्रीम कोर्ट में कहा, सुप्रीम कोर्ट का कहाँ पे हुआ था? कलकत्ता में। कब? 1774 में, जो कि सिर्फ एक चीफ जस्टिस थे और थ्री अदर जजेस थे। ठीक है, लिखा है ना, comprising one chief justice, point number three पढ़िएगा, comprising one chief justice and three other जजेस। फोर्थ पॉइंट क्या है? It prohibited the servants of the company from engaging in any private trade और accepting presents और bribes from the natives. और ये क्या प्रोहिबिट करता है? जो कंपनी के स्टाफ थे, कह सकते हैं सर्वेंट थे, उनको नेटिव प्लेस, जो मतलब जो भारत में लोग रहते थे, उनसे, उन भारत के लोगों से जो कंपनी के सर्वेंट थे वो कोई भी घूस या फिर कोई भी गिफ्ट नहीं ले सकते थे। ये एक्ट प्रोहिबिट करता था। पांचवा पॉइंट क्या है? इस strengthen the control of the British government over the company by regulating the court of directors. क्या बोला है? ब्रिटिश गवर्नमेंट का जो पकड़ था वो और भी मजबूत बनाता है। कैसे? क्योंकि कोर्ट ऑफ डायरेक्टर जो कि गवर्निंग बॉडी होती है कंपनी की, उसको कंट्रोल में कर लेते हैं। ठीक है, कौन है को court of director? Governing body किसकी है? कंपनी की, और जो कि रेवेन्यू, सिविल और मिलिट्री अफेयर्स ऑफ इंडिया में देखते हैं। तो आज हम लोगों ने क्या पढ़ा? The company rule 1773 to 1858 में पहला एक्ट क्या था? रेगुलेटिंग एक्ट ऑफ 1773, जिसके कि पांच फीचर्स बताए गए हैं वन बाय वन, हम सभी ने उसको समझा। नेक्स्ट हम नेक्स्ट क्लास में हम लोग पढ़ेंगे अमेंडिंग एक्ट ऑफ 1781। जय हिंद, जय भारत।